हाँ हम बात करेंगे ध्यानाकर्षण तकनीक आधारित कोर्स सात की। इसके पहले छः कोर्सेज आप सभी लोग कर चुके हैं और ये सातवां कोर्स है। इसमें हम सीखेंगे, इस कोर्स का नाम है सीखने के लिए बातचीत। देखिए यहाँ कोर्स का नाम हमने लिख दिया है, ये सीखने के लिए बातचीत है। आकलन इसमें दस क्वेश्चंस होते हैं, इसको आप थर्टी फ़र्स्ट अगस्त से पहले करना है। और इस तरीके का ज्वाइन बटन आपको मिलता है, वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, शेयर करिए और आगे बढ़ जाते हैं उसमें। तो आइए चलते हैं सीधे आकलन प्रश्नोत्तरी दस ऑब्लिक दस पर और चीज़ों को कंप्लीट करते हैं। इसमें हम आ गए हैं दीक्षा ऐप पर और इस पर्टिकुलर ध्यान आकर्षण सीखने के बातचीत पर आ गए हैं। और यहाँ सीखने के लिए बातचीत का आकलन आप नीचे की तरफ देख पा रहे हो। इसको जैसे ही हम आ, स्टार्ट करेंगे तो ये आपके सामने आ, पूरा ओपन होके इस तरीके से शो करेगा। लोड होगा, फिर लोडिंग योर कंटेंट 50% हो गया। फिर सीखने के लिए बातचीत का आकलन अपलोड होने के बाद सीधा आपके सामने क्वेश्चंस आ जाते हैं। आप सभी लोग जानते हैं इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा को कर चुके हैं। तो ये पहला यहाँ पर प्रश्न आपके सामने जो है, बच्चों को सीखने में मददगार व आपसी संबंध स्थापित होगा, नीचे दिए गए सही विकल्प चुनें। तो यहाँ सही विकल्प आपको चुनना है, इसमें से चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो यहाँ जो विकल्प आपका सबसे सही विकल्प है वो विकल्प सही है, आ, सीखने आ, के लिए बातचीत, और इसी के तहत आप देखिए इसको टिक करिए और आगे बढ़ जाइए। फिर उसके बाद शिक्षक, एक शिक्षक बच्चों को अक्षर सिखाना चाहते हैं, नीचे दिए गए सही विकल्प चुनिए। तो चार विकल्प आपके पास यहाँ पर हैं और उन चार विकल्प में से एक विकल्प आपको यहाँ पर चुनना है। चारों विकल्प तो एक शिक्षक बच्चों को तो अक्षर से शुरू करें, यहाँ पर जो ये विकल्प हमारा सही है इसे टिक करने के बाद आगे बढ़ेंगे। फिर यहाँ देखिए कक्षा शिक्षण प्रभावी होगा, तो यहाँ पर चार बातें बताई गई हैं, उनमें से कौन सी बातें सही हैं, एक दो तीन चार में से तो एक जो है प्रभावी के टर्म्स में, तो यहाँ पर एक आपका ऑप्शन सही होगा। यहाँ पर इसको ऊपर कर दीजिए, देखिए इसको आप जैसे ही आप ऊपर करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। फिर इसके बाद जो प्रभावी आपका है तो एक तीन और चार, एक तीन और चार, इसे टिक करने के बाद आप आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, शिक्षक व बच्चे अपने विचारों का आदान प्रदान करेंगे, तो सीखने के लिए बातचीत, यहाँ पर भी आपको यही ऑप्शन सही मिलेगा। फिर उसके बाद शिक्षक कक्षा में बातचीत के लिए निम्नलिखित गतिविधियों का आयोजन करते हैं, तो यहाँ पर आपको चार मिलते हैं। नीचे दिए गए विकल्पों को सही से चुनें। आप खेलों के माध्यम से, ग्रिड गेम आधारित गणितीय आंकड़ों से, क्वेश्चन आवर से। यहाँ आपके सारे विकल्प सही हैं, एक दो तीन और चार, तो ये आपको विकल्प यहाँ पर सही मिल जाता है। इस तरीके से आप आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। फिर कुछ कथन नीचे दिए गए हैं, तो यहाँ पर कुछ कथन नीचे दिए गए हैं, इसमें आपको नीचे कर लेंगे तो देखिए सारे कथन, चार कथन है, उसके में से एक विकल्प आपको चुनना है। तो ये विकल्प कुछ कथन में से जो ऑप्शंस है तो एक तीन और चार है, तो एक तीन और चार विकल्प आपके सही हैं। इसे टिक करने के बाद आप आगे बढ़िए। एक शिक्षक कक्षा के दौरान, एक शिक्षक कक्षा के दौरान बच्चों को हाव भाव से के साथ कहानी सुनाते हैं। कहानी सुनाने सुनाते हुए वह बच्चों के बीच बीच में प्रश्न भी पूछते हैं और बच्चे भी उसी के अनुसार उत्तर देते हैं। इस प्रकार के क्रियाकलाप से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ आप देखेंगे तो ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन आपका सही है। तो यहाँ आप देखेंगे कि पहला ऑप्शन कक्षा में बच, केवल बच्चों के बीच आत्मीयता बढ़ेगी, बच्चों के अंदर अनुशासन आएगा, बच्चे शिक्षक व बच्चों के बीच एक संबंध बनेगा, बच्चों को सीखने में मदद मिलेगी। तो यहाँ जो ऑप्शन है आपने पूरा सवाल पढ़ लिया है और उस सवाल को पढ़ने के बाद आप देखिए बच्चों को सीखने में मदद मिलेगी, ये ऑप्शन इसका सही हो जाता है। किसी भी विषय में, किसी भी विषय में आ, बच्चों से बातचीत करने से होता है, सीखने की क्षमता का विकास होता है, आपसी झिझक दूर होती है, आ, सब सीखने में मदद नहीं मिलती है, समूह भाव भाव आ, भावना का विकास होता है। नीचे दिए गए विकल्प को चुनना है यहाँ पर। तो यहाँ आपको जो विकल्प मिलेगा किसी भी विषय में, तो यहाँ विकल्प आपका सही होगा। देखिए यहाँ पर जो विकल्प सही आपका है वो विकल्प सही है आपका एक, दो और चार, एक, दो और चार, ये विकल्प सही है। इस तरीके से हम अगले क्वेश्चंस पर आ जाते हैं। विद्यालय में शिक्षक निम्नलिखित में से, तो यहाँ पर आपका जो विकल्प आएगा एक, दो और तीन आएगा। एक यहाँ पर जो आपका विकल्प आ जाता है यहाँ पर देख पाएंगे, तो यहाँ आपको विकल्प जो सही मिलेगा दो और तीन सही विकल्प मिलेगा। फिर उसके बाद आप अगले क्वेश्चन पाए हैं, शिक्षक को सदैव, शिक्षक को सदैव जो है यह प्रयास करना चाहिए कि जो चार विकल्प आपके सामने यहाँ पर दिए गए हैं उन चारों विकल्प को आप यहाँ पर चुन लीजिए। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो जो विकल्प हैं उसमें से एक, दो और चार ये विकल्प सही है। इसे करने के बाद आप आगे बढ़ जाएंगे। देखिए यहाँ पर दस के दस क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट कर लिए, इसे सबमिट करेंगे तो आपके सामने देखिए दस के दसों क्वेश्चन सही हो जाते हैं। अगर आपको दोबारा करना है तो अब रीडू, रीडू पर कर सकते हैं और फिर से दोबारा करेंगे, नहीं तो आप एग्जिट हो सकते हैं यहाँ से। तो उम्मीद करते हैं आपका ये मॉड्यूल पूरा हो जाता है इस तरीके से। तो मिलते हैं अगले मॉड्यूल में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।